दोस्तों जैसे जैसे साउथ इंडियन फिल्में भारत के साथ साथ विदेशों में भी अपनी अलग पहचान बना रही हैं, वैसे वैसे ही विदेशों में भी साउथ इंडियन स्टार्स को अब एक अलग तरह का रिकग्निशन दिया जा रहा है और इसकी वजह से Bollywood को परेशानी होनी भी शुरू हो चुकी है। आपने अब तक मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ के गोल्डन वीज़ा का नाम सुना होगा, जो अक्सर बड़े नामों को, Bollywood के बड़े नामों को दिया जाता रहा है। जैसे बोनी कपूर की पूरी फैमिली को हाल ही में दिया गया था। और जब भी ऐसा होता है तो बड़ी बड़ी हेडलाइंस बनती हैं, बड़े बड़े अक्षरों में छापा जाता है कि देखिए Bollywood की फ़लाँ फैमिली को, फ़लाँ स्टार को गोल्डन वीज़ा मिल गया है। गोल्डन वीज़ा मतलब वो दस साल तक वहाँ जाकर रह सकते हैं, उनका welcome होगा। तमाम तरह की खबरें आती रही हैं यूएई को लेकर, दुबई को लेकर। लेकिन हाल ही में खुशबू सुंदर को भी गोल्डन वीज़ा दिया गया। बहुत ज़्यादा इसकी खबरें तो नहीं छपी, लेकिन ये खबर इस बात को अच्छे से बताती है कि दुनिया भर की नज़रों में साउथ इंडियन सिनेमा को लेकर अब अलग पहचान बन रही है। यहाँ मैं खुशबू सुंदर का जिक्र इसलिए भी कर रहा हूँ क्योंकि मैं ही आपको ये बताता रहा हूँ कि इंडियन फिल्म फेस्टिवल मेलबर्न में जो एक बहुत बड़ा फिल्म फेस्टिवल किया जाता है, वहाँ पर पिछले कई सालों से साउथ इंडियन स्टार्स और बहुत सारे रीजनल स्टार्स की अनदेखी की जाती रही है। वहाँ सिर्फ Bollywood के एक पर्टिकुलर कैंप को ही बुलाया जाता है, उन्हीं के फ़ोटो छपवाए जाते हैं, उन्हीं के मीडिया इंटरेक्शंस होते हैं और उन्हीं को और चमकाकर पेश किया जाता है। खुशबू सुंदर को भी इंडियन फिल्म फेस्टिवल मेलबर्न में इनवाइट नहीं किया गया था। और ऐसे कई उदाहरण आपको मिल जाएंगे जिसमें आप साफ देखेंगे कि पाकिस्तान के एक्टर्स तक को बुलाया गया, लेकिन साउथ के साउथ इंडियन एक्टर्स को या फिर बंगाली एक्टर्स को या रीजनल सिनेमा के जो एक्टर्स हैं उनको नहीं बुलाया गया। लेकिन अब वक्त बदल रहा है। क्यों बदल रहा है? क्योंकि ये बदलाव आप लेकर आए हैं। आपने एक नई पहचान दी है रीजनल सिनेमा को, और अब ये जो नई पहचान मिली है रीजनल सिनेमा को, इसकी वजह से विदेशों का रुख भी बदलने लगा है। वहाँ रिलीज़ होने वाली जो रीजनल फिल्म्स हैं उनकी संख्या भी बढ़ रही है और एक क्लियर कट मैसेज पूरी दुनिया के सामने गया है कि भारत का मतलब सिर्फ Bollywood नहीं है, बल्कि Bollywood के अलावा और भी कई भाषाओं की फिल्में बनती हैं। वहाँ के स्टार्स भी लोकप्रिय हैं, वो भी पब्लिक फिगर हैं, लोग उन्हें भी पसंद करते हैं। और ये जो एक दुनिया के में एक झूठ फैलाया गया कि भारत मतलब Bollywood, ऐसा नहीं है। बहुत सारी और भाषाओं में फिल्में बनती हैं, लोग देखते हैं।
140 करोड़ का ये देश है, सिर्फ हिंदी ही नहीं बहुत सारी बोलियां और बहुत सारी भाषाएं बोलता है और जितनी भाषाएं बोली जाती हैं हिंदुस्तान में उन सब में फिल्में भी बनती हैं, लोग उन्हें पसंद भी करते हैं। तो दोस्तों, ये धीरे धीरे बदलाव आ रहा है। इन खबरों के बारे में आपको कोई इस तरह से कभी अपडेट नहीं करता, आपको ये सारी बातें कभी बताई नहीं जाती, क्योंकि मीडिया सिर्फ Bollywood के कुछ चेहरों को ही चमका चमका कर आपके सामने रखता रहता है। फिर चाहे पैपराजी हों या न्यूज़ चैनल्स हों, वो आपको ऐसी खबरों की तरफ आपका ध्यान नहीं ले जाते हैं। तो इसे मैं अपना फ़र्ज़ समझता हूँ कि जब भी ऐसे बदलाव हों तो उन खबरों को, उन बदलावों को मैं आपके सामने रखता रहूँ। इस पूरी खबर को जानने के बाद आप अपनी क्या सोच रखते हैं, क्या विचार रखते हैं, इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने का इंतज़ार रहेगा।